यह देखे मेरे मूंगलेट चीजी वेजटेबल के साथ ब्रेकपास्स तयार हो गया है आप इस तरह से बनाएं और इसका प्रोसेस पूरा देखें बहुत सिंपल है देखें हमने चीज डाला है तो वो मिल्ट हो गई है इस तरह से चीजी बहुत ही बढ़िया यह मूंगलेट बना है कि इसके अंदर देखें यह कितना बढ़िया चीज मिल्ट हुआ है बहुत इलाजवास का प्रोसेस आगे देखें नमस्कार मैं रश्मी मिश्रा रश्मी कजाना में मूंग की दाल का चिल्ला बना रही हूं इसको मूंगलेट कहते हैं इसलिए कि इसमें हम गाज़ट डालेंगे हरा धनिया डालेंगे प्याज है टमाटर में महीन इसको चॉप कर लिया और इसको ग्रेट कर लिया गाज़को यह सब डालेंगे तो इसको पहले हम grind करेंगे इसमें हम अद्रक और हरी मेर्च डाल के और उसमें grinder में grind कर लेंगे और उसके बाद यह सारी चीज़ें मिलाके और अजवाईन नमा स्वाथ के अनुसार मिलाके हम breakfast बढाएंगे सिंपल है लेकि बहुत हिल्दी मूँं के दाल का मूंगलेट ये देखे अब मूं की दाल को मैंने अद्रक हरी मिच के साथ ग्राइंड कर लिया अब इसमें आजवाइं डाली है और ये अब इसमें हम गाजा डाल देंगे हरा धनिया डाल देंगे और ये प्यास टमाथर जो ग बनाक नमक्तों डालना ही घा आप तो की सब्सक्राइब नमक्तों डालना ही है। और मूं के चीजों में हिंग डाले तो ये मैंने हिंग डाल और उपर से थोड़ा सा चीज डाल के इसको रैप कर दिया है, तो उससे वो चीजी मूंगलेट बन जाएगा, बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी, ये देखिए मैरा पूरा पेस्ट तयार है, सब चीजे मिल गई है, और जब बनाना हो तो उसमें हम चीजी मूंगलेट देंग तो उससे समय बनाते समय मैं दिखाऊंगी, बहुत आसान और अच्छा ब्रेकफास्ट, हेल्दी ब्रेकफास्ट, ये देखिए, अब ये मेरे चिल्ले हलके से पहले सेक लेंगे, इसको उसके उपर से ये चीज, तो चीज के साथ बनाएंगे, ये चीज को आप जितना खाना चाते हैं, उतना डाली, मैंने हलका डाला है, और अगर आप, आप अगर ज्यादा डालना चाते हैं, तो इस तरह करके, और फिर इसको रैप कर देंगे, इस तरह से, फोल्ड कर देंगे, और दोनों तरब से क्रिस्पी सेक लेंगे, और इसको चटनी के साथ साथ करेंगे, आ वेजिटेबल्स के साथ हेल्दी बेटपास आप भी ऐसे बनाएं खाएं किलाएं और सब्सक्राइब करें चैनल को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें नवश्कार